दोस्तों, साल 1973 में मोटोरोला के मार्टिन कूपर ने बनाया दुनिया का पहला मोबाइल फोन और उसके बाद से मोटोरोला रुकता ही नहीं है भैया। India में अभी देखेंगे मार्केट में तो एक के बाद एक के बाद एक नए नए फोन्स लेके आ रहा है। यहाँ पे आ गया हमारे पास में ये all new Motorola G62 5G। आज अब इस वीडियो को आगे देखते रहिए, लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम बात करते हैं इसी फोन के बारे में, पता लगाते हैं मोटोरोला ने आखिर क्या पैक किया है इसी ब्रांड न्यू स्मार्टफोन में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस देखो यहाँ पे अभी ये जो फोन है, ऑल्दो हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं शाम के टाइम, लेकिन इसका कलर है मिडनाइट ग्रे, मतलब रात को जो आपको ऐसे दिखता है ग्रे ग्रे आसमान, शायद वहां से इंस्पिरेशन मिली है, but of course looks like any other Motorola smartphone. फिलहाल खैर आप देखो इस फोन थोड़ा सा ध्यान से, फिर हम ध्यान से बाकी इस फोन की डिटेल में बात करते हैं। तो देखो बड़ा ही आसान सा काम होता है मोटोरोला के फोन को देख के पहचानना, because हमारे पास में पीछे यहाँ पे मोटोरोला का जो है ये लोगो मिल जाता है। वैसे अगर हम बात कर लेते हैं इस फोन के बटन्स और पोर्ट्स की ना, तो हमारे पास में दोस्तों यहाँ पे राइट साइड में ये इंटीग्रेटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ में वाला वाला पावर बटन है। इसी के ठीक ऊपर हमारे पास में है वॉल्यूम रॉकर। ऊपर यहाँ पे इंटरेस्टिंग काम किया है जहाँ पे हमारे पास में सेकेंडरी माइक्रोफोन है और इसी के साथ में एक डेडिकेटेड स्पीकर ग्रिल है, तो आपको ऑफकोर्स स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं और ये कहीं ना कहीं आपको शायद बेहतर आउटपुट दे पाएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे हमारे पास में लेफ्ट साइड में जो ये सिम ट्रे है ये आती है एक हाइब्रिड स्लॉट के साथ में। आई मीन डेडिकेटेड अगर मेमोरी कार्ड लगाने का मौका मिलता है ड्यूअल सिम के साथ तो ज़्यादा बढ़िया होता। वैसे नीचे यहाँ पे दोस्तों हमारे पास में है ये हेडफोन जैक, जो कि ऑफकोर्स आजकल एक लग्जरी वाला फीचर बन गया जो कि सिर्फ budget Phone में हमको मिल जाता है। साथ में हमारे पास में प्राइमरी माइक्रोफोन है, यूएसबी सी पोर्ट है और फिर है ये एक और स्पीकर ग्रिल। पीछे यहाँ पे दोस्तों अगेन जो है फोन है, पूरी बॉडी जो फ्रेम है या बैक है पूरा ऑफकोर्स पॉलीकार्बोनेट से बना है। हमारे पास में यहाँ पे मोटोरोला का लोगो है, मोटोरोला की ब्रांडिंग है और ये आता है एक ट्रिपल कैम सेटअप के साथ में, जहां पे जो प्राइमरी कैमरा है वो है 50 मेगापिक्सल्स का, उसके बाद में कैमरा है एक 8 मेगापिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड एंगल वाला और तीसरा कैमरा है 2 मेगापिक्सल का, जिसके बारे में अगर बात ना ही करें तो बढ़िया होगा। यहां पे दोस्तों सामने ये फोन लेके आता है हमारे पास में ये एक 6.5 इंचेस का full H D plus LCD panel, जहां पे, हम्म, जो रिफ्रेश रेट है वो है 120 हर्ट्ज की।
I mean AMOLED में ज़्यादा मज़ा आता है बट अगेन यार अब क्या कर सकते हैं? आजकल तो मोबाइल फोन का समझ नहीं आ रहा है भैया क्या चल रहा है प्राइसिंग ये वो ऊपर नीचे। खैर यहाँ पे दोस्तों हमारे पास में इस पैनल में ऊपर जो अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे लगाया है एक सेल्फी कैमरा जो कि है 16 मेगापिक्सल्स का। बाकी मोटोरोला के फोन की खास बात यह है कि हमारे पास में ये क्लीन स्टॉक android का पूरा मजा मिलता है, कोई भी ब्लोटवेयर नहीं है यार। मतलब ना देखो, आपने फ़ोन दिया एक नो क्या बोलते हैं उसको, पैसा लेके आपने एक फ़ोन जो है वो खरीदा, अब उसके बाद में भी अगर आपको वो जंक ऐप्स मिलती हैं, नोटिफिकेशंस आते हैं, एडवर्टीजमेंट्स होते हैं, बहुत सारी चीज़ें, तो मतलब कहीं ना कहीं मूड खराब होता है। तो मोटोरोला में एटलीस्ट शांति की बात यह है कि भैया फोन के अंदर आपको कम से कम ये तो सामना करने को नहीं मिलेगा। क्लीन स्टॉक android 12 पे चलता है, android 13 का अपडेट मिलेगा, गारंटीड ऐसी बातें मोटोरोला करता है, जहां पे तीन साल तक आपको सिक्योरिटी अपडेट्स मिल जाएंगे। बाकी मतलब दोस्तों यहाँ पे जो परफॉर्मेंस है वो भी मिलने वाली है Qualcomm Snapdragon 695 octa core processor के साथ। आई मीन ये जो चिप है ये हमने इतने ज्यादा फोन्स में लगी हुई देख लिया कि हमको बिल्कुल एकदम ऐसे आदत सी हो गई है। ये आता है 12 5G बैंड्स को लेकर, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। I mean जितने ज़्यादा 5G बैंड देखो अब तो India में अब तो आने ही वाला है 5G, तो आपको बेहतरीन मजा मिल जाएगा। यहाँ पे इसके अलावा हमारे पास में यार सिक्स और एट जीबी के रैम ऑप्शंस हैं, L P D R four X RAM of course. Storage जो है वो है वन ट्वेंटी एट जीबी की। battery दोस्तों इसमें लगी है अंदर पांच हज़ार एम एच की, जहां पे ट्वेंटी वॉट्स की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। I mean Motorola का जो जी बत्तीस आया है उसमें थर्टी थ्री वॉट्स है यार, तो इसमें बीस वॉट क्यों, इसमें भी हमको थर्टी थ्री वॉट्स तो एटलीस्ट मिलनी चाहिए थी, बट अगेन जो है सो है। तो यहाँ पे खैर आई मीन अगर आपसे बात करता हूं तो ये एक इंटरेस्टिंग मिड रेंज 5G वाला स्मार्टफोन हो सकता है मोटोरोला ब्रांड की तरफ से, जहां पे आपको एक you know balance C spec sheet मिल रही है, डॉल्बी एटमॉस का आपको मजा मिलने वाला है स्टीरियो स्पीकर्स के साथ में। तो अगर आप अपने स्क्रीन पे कोई भी कंटेंट वगैरह देखते हैं तो अगेन खैर ये तो एक है ही पैनल आपको जो मिलता है पंचोल के साथ में, कुछ ऐसा आपका एक्सपीरियंस रहेगा। ऑल्दो एमोलेड वाली बात नहीं है क्योंकि ये एलसीडी पैनल है, बट स्टिल स्टीरियो स्पीकर्स के साथ में आपको जो है वो एंटरटेनमेंट का साथ ही निभा के दे देगा। गेमिंग वगैरह जो है वो दोस्तों हम जानते हैं Snapdragon six ninety five is kind of you know adequately powered for the price, तो वो भी आपको कोई चिंता की बात नहीं है। जहां पे अगर हम बात करें अगर प्राइस की, तो यहाँ पे इस फोन के दो अलग-अलग वेरिएंट्स हैं। जो बेस वेरिएंट है वो आता है six GB RAM one twenty eight GB storage के साथ में, जिसकी प्राइस है सत्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। उसके बाद में आता है इसका हायर एंड वाला वेरिएंट एट जीबी रैम के साथ, जिसकी प्राइस है उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। बट आपको दोस्तों अभी कुछ कार्ड ऑफर्स में कैशबैक वगैरह मिल रहा है, कुछ डिस्काउंट्स वगैरह मिल रहे हैं, तो मतलब जो इफेक्टिव प्राइस बन जाती है सत्रह सौ पचास रुपए के इस ऑफ के साथ में, वो बन जाती है सोलह हजार दो सौ उनचास और हायर एंड वेरिएंट के लिए अट्ठारह हजार दो सौ उनचास रुपए। तो यार ये है मोटोरोला का G sixty two five G. I mean आजकल ना मोबाइल फोन्स में ऑनेस्टली बोलूं तो ऐसा कुछ नया होने को you know दिखता नहीं है। डिजाइन वगैरह जो है मोटोरोला पता नहीं यार ये कब चेंज करेगा, आपको एकदम वही सेम देख के मालूम लगता है दूर से कि ये मोटोरोला का फोन है ये। तो this is you know how it is. थोड़ी बहुत चीज़ें दाएं बाएं इधर उधर कर करके चेंज तो खैर हो जाती हैं। बाकी अगर आप दोस्तों अगर बात करते हैं you know कुछ और देखने की दाएं बाएं, तो आपके पास फिलहाल खैर स्क्रीन पे कैमरा सैंपल्स हैं जो हमने इसी फ़ोन की कैमरा ऐप से जो है वो क्लिक किए हैं। मोटोरोला ऑल्दो आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दे देता है कैमरा ऐप में you know अलग अलग तरीके से अपने शॉट्स को क्लिक करने के लिए।
फोन आप देख ही चुके हैं, प्राइस आपको पता चली चुकी है, तो आप बताओ नीचे कमेंट करते हुए कि I mean आपका क्या है कहना इस फोन के बारे में। मुझे अच्छी बात लगी जेन्युइनली वो लगी है इस फोन का एज ऑलवेज मोटोरोला के किसी और फोन की तरह स्टॉक android का इसमें होना। दूसरी बात, जो आपको कूल जेस्चर्स मिल जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आपने ऐसे किया तो फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है, अगर आपने ऐसे किया तो लाइट ऑफ हो जाएगी, ट्विस्ट करेंगे तो कैमरा ऑन, मतलब वो जो मोटो जेस्चर्स वगैरह मिल जाते हैं वो सारी एक अच्छी बातें हैं। स्टीरियो स्पीकर्स का होना भी एक अच्छा एडवांटेज है स्पेशली इस प्राइस ब्रैकेट में। But then this is all about Motorola G sixty two five G. आप बताइए मन की बातें क्या है नीचे कमेंट करते हुए, वीडियो को लाइक और शेयर करते हुए, और बताना कि यार मोटोरोला को क्या कुछ नया और बेहतरीन करना चाहिए अपने डिजाइन के साथ में, बिकॉज यहाँ पे ना थोड़ा सा मामला हल्का सा बोरिंग हो जाता है। खैर वीडियोस में आपको ज़्यादा बोर नहीं करूंगा, मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।